क्या आप जानते हैं कि हीट एक स्थान से दूसरे तक यात्रा करती है? जी हां, हीट अलग-अलग तरीकों से यात्रा करती है। चलिए हम उन अलग-अलग प्रक्रिया को देखते हैं जिनके जरिए ऐसा हो सकता है। एक ऐसा तरीका जिसके जरिए हीट यात्रा कर सकती है वो कंडक्शन की प्रक्रिया है। क्या आप जानते हैं कि कंडक्शन की प्रक्रिया क्या है? ये उदाहरण हमें इसे समझने में मदद करेगा। एक लोहे का तवा लें और इसे एक बिजली के चूल्हे पर रख दें। जब चूल्हे को ऑन किया जाता है तो आप देखेंगे कि तवा कुछ समय के बाद गर्म हो जाता है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों होता है? ऐसा चूल्हे से तवे तक हीट की कंडक्शन के कारण होता है जब वो एक दूसरे के संपर्क में आते हैं। जी हां, हीट की कंडक्शन के लिए दो वस्तुओं के बीच संपर्क होना जरूरी है। ध्यान दें कि चूल्हे और तवे के तापमान में अंतर था और हीट गर्म छोर से ठंडे छोर तक यात्रा करती है। हम इसे इस तरह से संक्षिप्त कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से समझ लें। कंडक्शन कब होता है? यह तब होता है जब अलग-अलग तापमान वाले दो वस्तु एक दूसरे के संपर्क में आते हैं। तापमान में अंतर हीट के ट्रांसफर के लिए जरूरी होता है। लेकिन क्या सभी पदार्थ आसानी से हीट को कंडक्ट कर सकते हैं? जी नहीं, ऐसा नहीं है। कुछ पदार्थ जैसे एल्यूमिनियम, लोहा और तांबा हीट को आसानी से अपने जरिए जाने देते हैं। अब आप जानते हैं कि क्यों गर्म बिजली के चूल्हे के संपर्क में आने पर लोहे का तवा आसानी से गर्म होने लगा। ऐसे पदार्थों को कंडक्टर्स ऑफ हीट कहते हैं। प्लास्टिक, कांच और लकड़ी जैसे कुछ पदार्थ गर्मी को अपने जरिए आसानी से जाने नहीं देते हैं। कोई अनुमान कि उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें इंसुलेटर्स ऑफ हीट कहा जाता है। चलिए इसे एक वास्तविक स्थिति में जोड़कर देखते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि हम सर्दी में ऊनी कपड़े क्यों पहनना पसंद करते हैं? जी हां, वो हमें गर्म रखते हैं। लेकिन ऊनी कपड़े हमें गर्म महसूस करने में कैसे मदद करते हैं? क्योंकि ऊन यानी वूल गर्मी का एक खराब कंडक्टर है। ऊन के अंदर बंद हवा हमारे शरीर से गर्मी को बाहर जाने से रोकती है और इस वजह से हम गर्म महसूस करते हैं। इस मामले में ऊन हमारे शरीर को गर्म रखने के लिए गर्मी को बाहर जाने से रोकता है। इसका मतलब है कि ऊन आसानी से गर्मी को कंडक्ट नहीं करता है।
क्या आप कंडक्शन के किसी दूसरे उदाहरण के बारे में सोच सकते हैं? जब आप अपने हाथ में एक बर्फ का टुकड़ा पकड़ते हैं तो वो पिघलने लगता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपके हाथ से गर्मी बर्फ के टुकड़े में चली जाती है। ये ध्यान रखना जरूरी है कि कंडक्शन के लिए दोनों वस्तुओं को एक दूसरे के संपर्क में आना जरूरी है। इसके अलावा कंडक्शन होने के लिए दोनों वस्तुओं के बीच तापमान में फर्क होना जरूरी है।